नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं और साथ में खुश होकर अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। meribhashahindibhasha परिवार में आप सभी प्यारे विद्यार्थियों का एक बार फिर से स्वागत है। आप यहाँ पर देख सकते हैं साइंस ओलंपियाड फाउंडेशन यानी SOF की तरफ से IHO यानी कि इंटरनेशनल hindiolympiad का क्लास तीन के लिए ये हमारा सैम्पल पेपर है और ये दो हज़ार चौबीस पच्चीस का जो syllabus है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आज हम इस क्वेश्चन पेपर को हल करने वाले हैं। ये सैम्पल पेपर है जो आपकी मदद करेगा कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं और ये मैंने SOF की वेबसाइट से डाउनलोड किया है। आप भी अगर SOF की तरफ से IHO में भाग ले रहे हैं, hindiolympiad की परीक्षा दे रहे हैं, तो उनकी वेबसाइट पर जाकर जैसे ही आप सर्च करेंगे SOF IHO Hindi Olympiad sample paper, तो हर एक क्लास का सैम्पल पेपर वहाँ पर दिख जाएगा। आप वहाँ से इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं और साथ में syllabus भी दिया गया है। इसकी सहायता से आप समझ सकते हैं कि कैसे आपने तैयारी करनी है और कौन-कौन से टॉपिक्स की तैयारी करनी है। प्यारे बच्चों, hindiolympiad की परीक्षा बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा आयोजित करवाई जाती है। तो सबसे पहले आपको पता लगाना है कि आपके स्कूल की तरफ से किस ऑर्गेनाइजेशन के अंडर आपका रजिस्ट्रेशन करवाया गया है। अगर SOF के अंडर करवाया गया है तो यहाँ से आप मदद ले सकते हैं। अगर hindiolympiad फाउंडेशन की तरफ से करवाया गया है तो उसके लिए भी आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं, उनका syllabus, उनके सैम्पल पेपर अवेलेबल है। और यूट्यूब पर भी बहुत सारे चैनल है जो hindiolympiad की परीक्षा की तैयारी करवाते हैं। और आपके पास आपकी व्याकरण की बुक तो है ही, व्याकरण की बुक सबसे बेस्ट है। अगर आप कहीं से कुछ भी सर्च नहीं करते हैं तो भी hindivyakaran की पुस्तक से पढ़कर आप हंड्रेड ऑन हंड्रेड ले सकते हैं। या फिर आपका हिंदी विकास मंच की तरफ से रजिस्ट्रेशन हुआ है, या फिर हिंदी विकास संस्थान की तरफ से रजिस्ट्रेशन हुआ है, या कोई और ऑर्गेनाइजेशन है, तो सबसे पहला काम है आपने अपने स्कूल की तरफ से रजिस्ट्रेशन किया है तो पता करना है कि कहाँ से रजिस्ट्रेशन किया गया है। दूसरा काम है उसका syllabus पता करना। तीसरा काम है syllabus में जो जो टॉपिक दिए गए हैं उनको आपने अपनी hindivyakaran की बुक से अच्छे से पढ़ना है। अब आप कहेंगे मैडम कौन सी hindivyakaran की बुक खरीदें? मैंने जितनी भी बुक hindivyakaran की मार्केट में देखी है, हर किसी बुक में सारे टॉपिक्स बहुत अच्छे से दिए हुए होते हैं, क्योंकि उसमें सारे टॉपिक विस्तार से दिए हुए होते हैं, ज़्यादा प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चंस नहीं होते हैं, वो सैम्पल पेपर वहाँ पर नहीं होते हैं। तो कोई भी व्याकरण की पुस्तक अगर आप खरीद लेते हैं तो वहाँ से आपके टॉपिक्स तैयार हो जाते हैं। अगर आपने सारे टॉपिक बहुत अच्छे से पढ़ लिए हैं, सारी परिभाषाएं आपने बहुत अच्छे से पढ़ ली है, जैसे कि भाषा, वर्णमाला, स्वर, व्यंजन, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, अपठित गद्यांश, अपठित पद्यांश, ये जो टॉपिक है ये सारे के सारे किसी भी व्याकरण की बुक में आपको बड़े आराम से मिल जाएंगे। तो सबसे पहले आपने सैम्पल पेपर नहीं देखने हैं, सबसे पहले आपने syllabus देखना है। दूसरा काम, आपने hindivyakaran की बुक से सारे टॉपिक की परिभाषाएं समझनी है। अगर आप खुद से समझते हैं बहुत अच्छी बात है, अपने टीचर्स की मदद ले सकते हैं और थोड़ा समय देना है। जब आपको लगे कि सारी परिभाषाएं हमने पढ़ ली हैं, उसके बाद तीसरा काम आपको करना है सैम्पल पेपर्स। उसके बाद आपको सैम्पल पेपर देखने हैं और सैम्पल पेपर गूगल पर आप सर्च करेंगे तो वहाँ पर भी आपको कुछ पीडीएफ मिल जाएंगी। उसके बाद आप यूट्यूब चैनल की मदद ले सकते हैं, आप मेरे चैनल पर भी प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। हर एक क्लास के लिए तीन से चार सैम्पल पेपर अवेलेबल है। जब आपका syllabus हो जाए तब आपने अच्छे से सैम्पल पेपर से प्रैक्टिस करनी है और इतना अगर आप कर लेते हैं तो आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट गोल्ड मेडल लेकर आएंगे, बहुत अच्छा स्कोर करेंगे। मुझे पूरा विश्वास है कि आप मेरी बातें समझ रहे हैं। और आगे जब अपनी अगली कक्षा में आप तैयारी करेंगे या अभी आपके स्कूल में अगर ये परीक्षाएं नहीं हुई हैं तो आप अच्छे से तैयारी करेंगे, पूरी प्लानिंग करके तैयारी करेंगे और इस तरीके से तैयारी करने से आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए हम बात कर लेते हैं, ये क्लास तीन के लिए है, छोटी कक्षा के लिए है, ऐसे ही बड़ी कक्षाओं के लिए भी कक्षा तीन से लेके कक्षा दस तक SOF की तरफ से hindiolympiad की परीक्षाएं आयोजित करवाई जाती हैं। क्लास वन क्लास टू के लिए नहीं है, तीन से लेके दस तक है, तो वहाँ सैम्पल पेपर आप देखेंगे गूगल पर तो आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो इन्होंने देखो बताया है कि एक घंटे का आपका पेपर होगा, कुल आपके पैंतीस प्रश्न पूछे जाएंगे और यहाँ पर दो खंड यानी कि दो सेक्शन बनाए गए हैं, जिसमें पहले खंड में शब्द और व्याकरण बोध यानी कि व्याकरण के जितने भी टॉपिक है यहाँ पर syllabus भी हम देखेंगे थोड़ी देर के बाद, तो बीस सवाल वहाँ से पूछे जाएंगे। दस सवाल आपके क्या होंगे, रचनात्मक बोध से होंगे और बीस सवाल वहाँ से पूछे जाएंगे। दस सवाल आपके रचनात्मक बोध से होंगे यानी कि अपठित गद्यांश, अपठित काव्यांश, और पांच सवाल आपके मेधावी खंड से। मेधावी खंड क्या होता है, हॉट क्वेश्चन होते हैं यानी कि थोड़े मुश्किल क्वेश्चन होते हैं, अगर आप बहुत अच्छे से तैयारी करते हैं तो आप इनको आसानी से समझ सकते हैं। और हर एक प्रश्न का एक एक अंक होगा, तो आप यहाँ से देख लीजिए, यहाँ पर बीस क्वेश्चन है, एक एक अंक के हिसाब से बीस नंबर बन गए हैं। दस क्वेश्चन है, एक एक नंबर के हिसाब से आपके दस अंक बन गए हैं। और यहाँ से पाँच है और एक प्रश्न का दो अंक मिलेगा तो यहाँ पर आपके दस हो गए हैं। तो टोटल आप देखिए चालीस नंबर के लिए आपका पेपर आने वाला है। तो ये आपका पेपर का पैटर्न है, आपको परेशान बिल्कुल नहीं होना है, बस आपको समझना है कि कैसे तैयारी करनी है और कैसे प्लानिंग करनी है। यहाँ पर पाठ्यक्रम यानी syllabus देख सकते हैं। तो पहला खंड जहाँ से बीस सवाल पूछे जाएंगे तो सारे टॉपिक यहाँ पर दिए गए हैं, आपको कहीं पर भी कुछ भी, आपको किसी भी प्रकार से टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हमारी भाषा, भाषा किसे कहते हैं, भाषा के कितने रूप होते हैं, लिखित भाषा, मौखिक भाषा, लिपि, व्याकरण, वर्ण और वर्णमाला, ये सारे टॉपिक्स आपके किसी भी व्याकरण की बुक्स में मिल जाएंगे। शब्द और वाक्य, शब्द किसे कहते हैं, शब्द के कितने भेद होते हैं, वाक्य किसे कहते हैं, वाक्य के कितने अंग होते हैं, छोटी कक्षाओं में ही आपके टीचर्स पढ़ाना शुरू कर देते हैं।
संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, ये टॉपिक ऐसा है जो आप बचपन से ही पढ़ते हैं और बड़ी कक्षाओं तक पढ़ते हैं। लिंग और वचन, क्रिया, शब्द भंडार, शुद्ध और अशुद्ध शब्द, गिनती। गिनती कम से कम आप एक से लेकर पचास तक याद कर सकते हैं छोटी कक्षाओं के लिए, और बड़ी कक्षाओं के लिए आप एक से सौ तक हिंदी में गिनती लिखनी और पढ़नी आपको आनी चाहिए। शब्दकोश यानी कि शब्दों के मीनिंग पूछे जा सकते हैं, और सामान्य हिंदी ज्ञान यानी कि हिंदी भाषा, सामान्य हिंदी ज्ञान यानी कि हिंदी से संबंधित सामान्य प्रश्न पूछे जा सकते हैं। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, इस तरह के सवाल पूछे जा सकते हैं। फिर आपका आता है दूसरा अपठित गद्यांश। तो कक्षा तीन है तो अपठित गद्यांश आएगा, यानी कि कहीं से भी कुछ पंक्तियां आएंगी, वहां से प्रश्नों को छांट कर लिखना है और मुहावरे पूछे जाएंगे। तो ये आपका syllabus है। मान लीजिए आप इसी ऑर्गेनाइजेशन के अंडर अपना रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं और इसी की परीक्षा देने वाले हैं, तो सबसे पहला टारगेट आपका क्या है? आपको अपने syllabus को कवर करना। तो किसी भी व्याकरण की बुक से सभी टॉपिक्स को टारगेट कीजिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। उसके बाद फिर सैम्पल पेपर हम देखेंगे। आगे है उच्चतर क्रम सोच कौशल, यानी कि जो मेधावी खंड के पांच प्रश्न थे तो वो पहले और दूसरे खंड से ही पूछे जाएंगे, उनके लिए अलग से कोई syllabus नहीं है, बस उनका लेवल थोड़ा मुश्किल कर देंगे। तो ये तो कक्षा तीन का पाठ्यक्रम है और कक्षा तीन तो बहुत छोटी कक्षा है और इसमें आसानी से आप इसे कर सकते हैं। अब देखो, आप अगर हिंदी अच्छे से पढ़ते हैं और आपकी व्याकरण की अच्छे से तैयारी है तो आप बिना तैयारी के भी आप यहाँ पर सभी प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं। तो देखो, यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, यहाँ पर एक व्यक्ति है, अखबार को पढ़ रहा है। तो अखबार को जब हम पढ़ते हैं तो अखबार में भाषा का कौन सा रूप होता है? लिखित रूप होता है, अखबार में लिखा हुआ होता है, लिखे हुए को देखकर हम समझते हैं। जब कोई बोलता है तो मौखिक रूप होता है, जब कोई संकेत करता है तो सांकेतिक रूप होता है। तो यहाँ पर कौन सा विकल्प सही है? दूसरा। आगे है क्ष अक्षर वर्णों से मिलकर बना है, तो ये संयुक्त व्यंजन है और संयुक्त व्यंजन में आप एक बार तैयारी कर लेंगे तो बड़ी कक्षाओं में भी ऐसे सवाल पूछे जाते हैं। तो ये क्ष, क और श, क और श से मिलकर बनता है। फिर आपका त्र होता है, तो बोलकर देखो त और र से मिलकर बनता है। फिर आपका श्र होता है, बोलकर देखो श और र से मिलकर बनता है। फिर आपका क्या होता है? गे होता है, और गे जो होता है वो ज और ये से मिलकर बनता है। तो इस तरीके से इन चारों को याद कर लोगे, कोई भी पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर पहला विकल्प क्या है? सही है। ये हमारे संयुक्त व्यंजन है और जो दो व्यंजनों से मिलकर बनते हैं। फरवरी लीप वर्ष के महीने में कितने दिन होते हैं? तो नॉर्मल फरवरी में 28 दिन होते हैं और जब लीप वर्ष आता है यानी कि एक दिन बढ़ जाता है, बढ़ जाता है तो ये क्या होता है? उनतीस दिन। दिए गए चित्र का नाम पहचान कर उसका विलोम शब्द बताइए। तो ये हमें धरती लग रही है, धरती आप कह सकते हैं, और इसका विलोम पूछा है तो देखो पृथ्वी नहीं बताना है, धरती है, पृथ्वी है, और इसका विलोम क्या होगा? आसमान।
निम्नलिखित शब्दों में से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। तो शुद्ध वर्तनी वाले शब्द पूछ लिए गए हैं, तो देखो हम शुद्ध शब्द कौन सा है, पहला, ये गलत लिखा गया है, ये भी गलत लिखा गया है। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा संज्ञा शब्द नहीं है? तो नाम वाले शब्द क्या होते हैं? संज्ञा ताजमहल नाम है, बचपन भाव है, भाव का नाम है, सर्दी मौसम का नाम है, और मीठा क्या होता है? विशेषण। आम बहुत मीठा है, तो मीठा आम की विशेषता बताने के लिए प्रयोग होता है, ना कि संज्ञा। और यहाँ पर आप देख लीजिए अपठित गद्यांश की हम बात कर रहे थे, तो यहाँ कुछ भी पंक्तियाँ आपको कहीं से भी दी जाएंगी और वहाँ से सवाल पूछे जाएंगे। जीवन का सबसे बड़ा सुख निरोगी काया है। निरोगी काया का मतलब क्या होता है? स्वस्थ होना। सेहत ही सबसे बड़ी पूंजी है। स्वस्थ व्यक्ति ही संसार के सारे सुखों का आनंद ले सकता है। अगर हम बीमार हैं और हमारे पास बहुत सारे पैसे हैं, खाने का बहुत सारा सामान है, बहुत सारी सुख सुविधाएं हैं, तो भी हम इंजॉय नहीं कर पाएंगे। और हमारा शरीर स्वस्थ है और हमारे पास कुछ भी नहीं है, फिर भी हम इंजॉय कर सकते हैं। स्वस्थ व्यक्ति अदम्य साहस और उत्साह की खान होता है, उसमें बहुत साहस होता है और बहुत ही जोश होता है। मानव शरीर ईश्वर की देन है, उसे स्वस्थ रखना हमारा काम है, ये हमारी ड्यूटी है, हमारा कर्तव्य है। स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क रहता है, यानी कि हमारा दिमाग भी सही से काम करेगा अगर हमारा शरीर सही है। शरीर की पूर्ण देखभाल, उचित खान पान, नियमित व्यायाम द्वारा ही इसे स्वस्थ रखा जा सकता है। जीवन में खेलों का बहुत महत्व है। खेलों से हमारा स्वास्थ्य और भी अच्छा रहता है, शरीर में चुस्ती फुर्ती आती है, खून का संचार तेज होता है, खेलों से हमारी क्षमता बढ़ जाती है और खेलों से हमारी शारीरिक, मानसिक और बौद्धिक विकास भी होता है। तो ये जो पंक्तियां हैं आप पढ़ लीजिएगा और पढ़ने के बाद यहाँ से जो सवाल पूछे गए हैं उनके उत्तर आपको देने हैं। तो जीवन में किसका महत्व है? जीवन में किसका महत्व है? खेलों का बहुत महत्व है। यहाँ पर देखा जीवन में खेलों का बहुत महत्व है। धन जरूरी है, दुख दुख तो जरूरी नहीं होते हैं, लेकिन दुखों के बिना हम सुखों को एंजॉय नहीं कर पाते हैं। और आलस, आलस तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो गद्यांश के हिसाब से आपने उत्तर देना है, तो सबसे सही विकल्प क्या है? खेलों का। सबसे बड़ी पूंजी क्या होती है? सबसे बड़ी पूंजी हमारी सेहत है। यहाँ पर भी लिखा गया है, थोड़ा सा ध्यान से आप दोबारा से पढ़ सकते हो। और यहाँ पर मेधावी खंड, यानी कि थोड़े से मुश्किल सवाल कह सकते हैं, अगर आप पढ़ते हैं तो आपके लिए बिल्कुल मुश्किल नहीं होंगे। निम्नलिखित पर्यायवाची शब्दों का उनके चित्रों से मिलान करना है। तो अंबा और जननी किसको कहते हैं? माँ को कहते हैं। सूरज और रवि कौन होता है? सूर्य होता है। पंछी और खग किसको कहते हैं? पक्षी को कहते हैं। और धरा वसुंधरा क्या होती है? पृथ्वी होती है। तो ये तो आपने मिलान कर दिया, लेकिन यहाँ पर देखो विकल्प, और ये ओ एम आर शीट आपको मिलेगी। ओ एम आर शीट में सही विकल्प का गोला आपने भरना है। ये आप आपके सही विकल्प का गोला भरना है और आपने क्वेश्चन पेपर तो क्वेश्चन पेपर के हिसाब से देखना है, लेकिन उत्तर आपने ओ एम आर शीट में भरने हैं। तो पहले का विकल्प दूसरा सही है, तो पहले का दूसरा और दूसरे का चौथा, तो पहले का दूसरा, दूसरे का चौथा, तो ये ध्यान से आपने देखना है, घ विकल्प सही है। और एक प्रश्न और यहाँ पर पूछा गया है, ये भी मेधावी खंड से है और इसको अगर आप सही करोगे तो दो अंक मिलेंगे।
आगे है, निम्नलिखित वाक्यों को पढ़कर उचित विकल्प का चयन कीजिए। तो वर्णों के क्रमिक और सार्थक समूह को क्या कहते हैं? वाक्य नहीं, वर्णों के सार्थक समूह को तो हम शब्द कहते हैं और क्रमिक व्यवस्था को हम वर्णमाला कहते हैं, तो ये गलत हो जाता है। संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्द सर्वनाम होते हैं, बिल्कुल सही है। लिंग के दो भेद होते हैं, बिल्कुल सही है। पुल्लिंग आपको लिखना आना चाहिए, पुल्लिंग यहाँ पर बहुत मात्राओं की गड़बड़ियाँ होती हैं, और स्त्रीलिंग, तो लिंग के दो भेद होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग, मेल और फीमेल। बड़ा चार लाल आदि विशेषण शब्द है, बिल्कुल सही है। बड़ा विशेषता बताने के लिए, चार भी विशेषता बताने के लिए और लाल शब्द भी हम विशेषता बताने के लिए प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर तीन हमारे सही हैं, ब स द. तो विकल्प देखो आप ध्यान से, ब स द, ये तीनों क्या हैं, सही हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, वैसे तो आपकी परीक्षा में चालीस प्रश्न पूछे जाएंगे, लेकिन यहाँ पर कुल दस ही प्रश्न दिए गए हैं क्योंकि ये सैम्पल पेपर है और ये ये सैम्पल पेपर है, इसे आप ये सैम्पल पेपर है, इसे आप एस ओ एफ की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आपको बड़े आराम से मिल जाएगी और आपको परेशान नहीं होना है क्योंकि syllabus आपको पता लग गया है और syllabus पता लग गया है तो आपको सब कुछ पता लग गया है तैयारी कैसे करनी है। तो अपने प्यारे विद्यार्थियों, आपको syllabus पता लग गया है, यानी कि आपके हाथ में जादू की छड़ी आ गई है। अब आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना क्योंकि syllabus ही आपकी क्या है, चाबी है। syllabus के जो टॉपिक्स हैं उनको टारगेट कीजिए, अपनी व्याकरण की पुस्तक से पहले ज़बरदस्त तैयारी कीजिए, फिर कुछ सैम्पल पेपर की प्रैक्टिस कीजिए और बिल्कुल hindiolympiad की परीक्षा में आप छा जाएंगे। आप बिल्कुल बहुत अच्छा स्कोर करेंगे और आपको मेडल भी मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी नए वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। चैनल पर बहुत सारे वीडियो अपलोड मैंने किए हैं, अगर वहाँ पर भी आप प्रैक्टिस करते हैं तो बहुत सारे प्रश्नों की आपकी तैयारी हो जाएगी, आपके बहुत सारे प्रश्नों की आसानी से तैयारी हो जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और खुश होकर प्रैक्टिस करते रहिए। आपकी hindiolympiad की परीक्षा के लिए और बाकी परीक्षाओं के लिए भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।